हेलो एवरिवार आज की वीडियो में हम लेके आई है तैन मोस्ट इंपोर्टेंट साइस जी के क्यों सान चाले शुरू करते हैं जो लाइट वेव होती है उनकी लेंथ मेजर करने के लिए आप कौन सी यूनिट यूज करते हो अंसर इज एंगस्ट्रोम यूज किया जाता हो जो वन एंगस्ट्रोम है वो 10 तो पावर माइनस 10 मिल्टर के इक्वल होता है जो बहुती कम टाइम की जो वेव होती है उसको क्या बोलते है पल्स जो लूमिनस इंटेंस्टी होती है उसकी एसाई यूनिट क्या होती है अंसर इज कंडेला एंगस्ट क्योशन इज वट इस दी यूनिट ओफ मैगनेटिक फ्लक्स जो मैगनेटिक फ्लक्स है उसकी क्या यूनिट है अंसर इज मैक्सवल and next question is what is the unit of specific resistance answer is ohm meter ohm को आप ऐसे भी लिख सकते हो ohm meter the specific resistance है उसके unit क्या है ohm meter and next question is the wavelength of visible spectrum range from dash जो visible spectrum होता है उसकी wavelength की range क्या है answer is 392 700 nanometer 390 से 700 nanometer के बीच में and next question is a washing machine works on the principle of जो washing machine होती है वो किस process के उपर based है किस principle के उपर काम करती है वो answer is centrifugation एक process होती है उसके principle के उपर काम करती है and next question is when a ball is thrown upward what happens to its acceleration जब एक वोल उपर फैकी जाती है तो उसकी acceleration के साथ क्या होता है acceleration कम होगी ज्यादा होगी या same रहेगी answer is it remains constant acceleration change नहीं रहे होगी वो constant रहेगी and next question is magnifying glass is made of which type of lens जो magnifying glass होते है वो किस ताइप के lens से बने है answer is convex lens magnifying glass जिन में बड़ा दिखता है वो किस से बने है convex lens के 7-A है